नमस्कार, बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं NEXT9SPIRITUAL, मैं हूं आकाश। NEXT9SPIRITUAL की खास सीरीज यानी कि आज के खास प्रोग्राम, आज का rashifal में आपको बताएंगे आज का दिन आपका कैसा बीतने वाला है, क्या कुछ खास आपकी ज़िंदगी में आज होने वाला है। तो आप जानते ही हैं कि ग्रह नक्षत्रों में हमेशा बदलाव होता रहता है और हमारे द्वारा आपको समय समय पर ग्रहों की दशा और उनके परिवर्तन के बारे में जानकारी भी आसानी के साथ हम आपको मुहैया कराते रहते हैं। वहीं rashifal का हमारे जीवन में काफ़ी ज़्यादा महत्व होता है। राशि के अनुसार व्यक्ति के स्वभाव और भविष्य से जुड़ी जानकारी भी आसानी के साथ प्राप्त की जा सकती है। ग्रह गोचर और नक्षत्र की चाल के आधार पर ही rashifal का निर्माण किया जाता है। आज यानी कि 14 जून शुक्रवार का शुभ दिन है और शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी के नाम हिंदू धर्म में होता है और इस दिन जो भी माँ लक्ष्मी का दीदार करता है उसके सारे कलेश दूर हो जाते हैं। आज का दिन आपके लिए कैसा रहेगा, आज का दिन आपके जीवन में क्या-क्या परिवर्तन ला सकता है, आपके इन सभी सवालों का जवाब आपको आज के इस खास कार्यक्रम, आज के rashifal में मिलेगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपनी पहली राशि यानी कि mesh rashi से। mesh rashi के जातकों की आज लॉटरी लगने वाली है क्योंकि माता लक्ष्मी की कृपा से इनकी जिंदगी के सारे आयाम बदलने वाले हैं। वहीं रुका हुआ पैसा आपका वापस मिल सकता है। लड़ाई झगड़े पर आपको आज काबू रखने की विशेष ज़रूरत है। वहीं आपका भाग्य तो साथ आज ज़रूर देगा। विद्यार्थियों को आज पढ़ाई में काफ़ी ज़्यादा मन लगता हुआ दिखाई देगा। चलिए बात करते हैं vrishabha rashi वालों की। घरेलू मुद्दों पर आज थोड़ा सा आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। पारिवारिक जीवन में आपकी आज लड़ाई झगड़ा होने की संभावना है, इसलिए आपको थोड़ा सा अपने भावनाओं पर काबू रखने की विशेष आवश्यकता है। वहीं पुराने मित्रों से मुलाकात होगी। व्यापार में, कारोबार में आप अपने आप को अव्वल दर्जे पर पाते हुए नजर आएंगे। कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिनको आप थोड़ा सा संभल कर, थोड़ा सा सोच कर काम करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा, वरना थोड़ी सी दुखद स्थिति भी आपकी जिंदगी में आज आ सकती है। चलिए बात करते हैं mithun rashi वालों की। आज मां लक्ष्मी कहती हैं कि mithun rashi के जातक किसी लंबी दूरी की यात्रा पर जा सकते हैं, जो कहीं ना कहीं इनके लिए आस्था का विषय तो जरूर हो जाएगी, यानी कि यात्रा इनके लिए आस्था में रूप से देखा जाए तो बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगी। भगवान के प्रति इनका रुझान काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा। प्रभु का दीदार ही करेंगे तो लाभ जरूर होगा। पैसों का आना आज आपका थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। चलिए जानते हैं kark rashi वालों का हाल। आज आपके वित्तीय फैसले जो होंगे वो कहीं ना कहीं आपके अनुकूल होंगे। वहीं आय, आय के नए नए स्रोत आपके जीवन में खुलते हुए नजर आएंगे। वहीं थोड़ा सा खर्च आपका ज़्यादा बढ़ सकता है, इसलिए खर्चे पर आपको काबू रखने की विशेष ज़रूरत है। आज सीनियर से भी बहस ना करें तो बेहतर होगा। छोटी मोटी बातों को नज़रअंदाज करके ही आज अगर आप अपना दिन बिताएंगे तो ज़्यादा आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा।
चलिए बात करते हैं singh rashi वालों की। आज भूमि, भवन, मकान, दुकान, कोई भी प्रॉपर्टी या संपत्ति आज खरीदने का मन बन रहा है तो आज का दिन शुभ है, क्योंकि मां लक्ष्मी की सीधी कृपा दृष्टि आपके ऊपर बन पड़ी है। वहीं भवन में, घर में और थोड़ा सा निवेश करने के लिए आज का दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। लड़ाई झगड़ा आपको बिल्कुल नहीं करना है। पारिवारिक जिंदगी आपकी काफ़ी ज़्यादा सुखद तरीके से बीतेगी। बच्चों की ओर से सुखद अनुभूति का एहसास होगा। चलिए बात करते हैं kanya rashi वालों की। दूसरों के घरेलू मामलों में दखल अंदाजी ना दें तो ज्यादा बेहतर होगा। बिना सोचे समझे कोई भी फैसले आपको आज नहीं लेने हैं, वरना आपको दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए किसी भी फैसले को लेने से पहले आपको विचार करना है, सोचना है, कई लोगों से बात करनी है तो ज्यादा अच्छा रहेगा। करियर में आज आपके कई ऐसे अनुभव आप साझा करते हुए नजर आएंगे जो आपके लिए कहीं ना कहीं फायदेमंद साबित होंगे और ये कहीं ना कहीं आपके लिए एक बड़ा कदम भी साबित होंगे। चलिए बात करते हैं tula rashi वालों की। tula rashi वालों के लिए आज मां लक्ष्मी का संपूर्ण आशीर्वाद मिलने वाला है। दोपहर तक थोड़ा सा दिन खुशनुमा नहीं होगा, लेकिन शाम होते होते चीजें पूरी तरीके से बदल जाएंगी और मां लक्ष्मी इनको मनचाहा फल भी जरूर देंगी। मन शांत रहेगा। आज आप किसी भी विदेशी यात्रा पर भी जा सकते हैं। चलिए बात करते हैं vrishchik rashi वालों की। आज किसी भी प्रकार की जिम्मेदारी आपके ऊपर आ सकती है, इससे आपको निराश नहीं होना है, बल्कि इसका डटकर सामना करने की जरूरत है, क्योंकि जिंदगी में ये सब लगा रहता है। सामाजिक रूप से देखा जाए तो आज मान सम्मान और प्रतिष्ठा में भी आपकी वृद्धि होगी। शिक्षा के क्षेत्र में आप काफी ज्यादा आज प्रगति करते हुए नजर आने वाले हैं। चलिए जानते हैं dahnu rashi वालों का हाल। आपके कामकाजी जीवन में सकारात्मक बदलाव हो सकता है। जी हाँ, जो आपके कारोबार में, व्यापार में नुकसान का सामना आप लंबे समय से झेल रहे थे, उससे आज आपको मुक्ति जरूर मिलेगी। सफलता आपके कदम चूमते हुए नजर आ रही है। वहीं उदास बिल्कुल नहीं होना है, खर्चों पर लगाम लगाने की जरूरत है, ज्यादा खर्च करने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। चलिए जानते हैं makar rashi वालों का हाल। आज आपके प्रियजनों के साथ, पुराने दोस्तों के साथ, पुराने मित्रों के साथ मुलाकात का समय आ चुका है, जिनको लेकर आप काफी लंबे समय से चिंतित थे, जिन मित्रों से आप अपनी मुलाकात करना चाहते थे, आज का दिन के लिए काफी ज्यादा शानदार है। आज आप मित्रों से कहीं ना कहीं फायदा जरूर उठा पाएंगे। वहीं आज अगर आप गाय को रोटी खिलाएंगे तो फायदेमंद साबित होगा। दान में भी आज आपको दिमाग या ध्यान लगाने की विशेष जरूरत है। सारी कठिनाइयां भी अब आपकी दूर होने वाली हैं। जानते हैं kumbh rashi वालों का हाल। आज आपके लिए जो यात्रा है वो काफी ज्यादा फायदेमंद साबित होगी। आप किसी लंबी दूरी की यात्रा तय कर सकते हैं। पुराने मित्रों के साथ मौज मस्ती करते हुए नजर आएंगे। किसी बड़े रेस्टोरेंट में आप अपने परिवार के साथ भोजन करने जा सकते हैं, जो आपके लिए खुशियों भरा काफी ज्यादा होगा। वहीं संयम और साहस रखने की जरूरत है। जी हाँ, थोड़ा सा आपको आज खर्चे पर लगाम लगाने की भी आवश्यकता है तो ज्यादा बेहतर होगा। बिल्कुल भी दबाव में आकर जिंदगी नहीं जीनी है।
अंत में बात करते हैं meen rashi वालों की। आज मां लक्ष्मी कहती हैं कि meen rashi वालों का मन काफी ज्यादा खुश मिजाज रहेगा, दाम्पत्य जीवन में खुशियां आएंगी, वैवाहिक जीवन में शांति आने के योग बन रहे हैं। प्राण प्रतिष्ठा में भी आपकी आज बहुत ज्यादा बढ़ोतरी होने वाली है। समाज आपका दीदार करेगा। आज आप खुद को थोड़ा सा हल्का महसूस भी करते हुए नजर आएंगे। तो दर्शकों, आज के इस खास प्रोग्राम आज का rashifal में बस इतना ही। हम फिर हाजिर होते हैं किसी अन्य जानकारी के साथ, किसी अन्य मुद्दे के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए, बने रहिए NEXT9SPIRITUAL के साथ। और हाँ, हमारे चैनल NEXT9SPIRITUAL को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, साथ ही बराबर में बेल आइकन भी जरूर प्रेस कर लें। नमस्कार।